नमस्कार दोस्तों, प्राचीन भारतिय इतियास के सुरोत का एक तीसरा वीडियो है आज हम जानेंगे बिदेशी यात्रियों से मिलने वाले प्रमुख जानकारी तीक है, सबसे पहले हम जानेंगे युनानी रोमन लेखर जैसे टेसियस, हेरोडोटस, सिकंदर के साथ आने वाले लेखर जैसे नर्याकस, आने सिक्रेटस, आस्टियोगुलस, मेगस्थनीज, डाइमेकस, डायोनिसियस, टॉल्मी, पिलिनी टेसियस, टेसियस जो है इरान का राजबैद था भारत के संबन्द में इसका बीवरण आस्चर जनक कहानियों से परिपूड होने के कारण आबिसस निये है हेरोडोटस, इतिहास का पिता कहा जाता है इसने अपनी पुष्टक हिस्टोरिया में पांचवी सताब्दी इसापूर के भारत खारस अर्थात इरान के संबन्द का वरण किया है परंति इसका बीवरण भी अनसुरतियों या अपवाहों पर आधारित है सिकंदर के साथ आने वाले लेक कोमें रियाकास आने सिक्रेटास तथा आस्ट्योगलस के विरण अधिक प्रामारी के विश्टोरियों भी सस्मिये है डायओनेकस की बात करें तिया सिरियन नरेष आन्तियोकस का राज दूद था जो बिन्दुफार के राद दरबार में आया था इसका विरण भी माउर यूक से संबंदित है मेह स्थनीज की बात करें थै eric's dailradowe ट Took-a-d aim में श्थनीज किसी रथ की रवाद दर्भार में आया था इया थया सब्कार दो आजीज के में ए आज करेंpełnie मेह स्थनीज आज न으ाइर की बात करके दर्भार दर्भार था यानि मेगस्थनीज डाइमेकस डायोनीसियस ठीक है चैंद्रगुप्ति मौर चैंद्रगुप्ति मौर गवाद बिंदुफार गवाद असो तॉलमी तॉलमी दूसरी सदावती में भारत का भूगोल नाम पुस्तक लिखा था पिलनी इसने पर्थां सदावती में नैचरल हिस्टरी लामक पुस्तक लिखी इसमें भारती पफून, पेड़पाउधो, खनिच्पदार्थो आधी के बारे में बियुरन मिलता है अब बात करते हैं पेरी प्लस, आफदा, रिध्रियम, सी या एक पुस्तक है इसके लेखे के बारे में कोई जानकारी नहीं है या लेख पारिक बस्तूओं के बारे में जानकारी दे थी बात करते हैं चीनी लेखक की फाहियान, सन्यूगन, हेनसांग और इत्सिंग चार लेखक हैं फाहियान चीनी आतरी गुप्त नरेश, चैनरगुप्त दूतिये के दरबार में आया था इसने अपने बियुरन में इसकी जनता को सुखी यों सम्रिद बताया है या 14 वर्षों तक भारत में रा है। बात करते हैं सन्यूगन की या 588 बिए में भारत आया इसने अपने तीन वर्षों की यात्रा में बहुत धर्म की प्राप्तियां या कत्रित की। बात करते हैं हेन सांग की तिया हर्षपर्धन के सासनकाल में भारत आया था हेन सांग 629 सिस्वी में चीन से भारत वर्ष के लिए प्रस्थान किया और लगबग एक वर्ष की यात्रा के बाद सरपर्थम या भारती राजित का पिसा पहुंचा भारत में 15 वर्षू तक ठेर कर 645 सिस्वी में चीन लोड गया वह बिहार में नालंदा जिला इस्थित नालंदा विश्विद्याले में अध्यन करने तथा भारत से बाउध गरंथों को एकत्र कर ले जाने के लिए आया था इसका भर्मण ब्रत्रांत सी यू की नाम से प्रसित है जिसमें 138 देशों का पि सूद्र था हिन सांग ने वुद्ध की प्रतिमा के साथ सूर्य और स्यू की प्रतिमाओं का भी पूजन किया था हिन सांग के अध्यन के समय नालंदा विश्विद्याले के कुलपती कौन थे आचार शील भद्र थे यहा विश्विद्याले बहुत दर्षन के लिए प्रसित था बात करते हैं इच्सिंग की या साती सदाव्धी के यंत्त में भीयुरण में नालंदा विश्कीत ड्याले विश्कीत ड्याले प्रियुरंओंपी करीक फिक्रेंके जुझन उन двухछा फ्रush Toby Surii आज ही धियासकारू के लिए एक महतपूर फ्रोथ है, यह एक प्रिस्त्रित गरंत है जो धर्म और दर्फन, तेवहारों, खगोल विज्ञान, कीमिया, रीत रिवाजों तथा प्रथाओं, समाजिक जीवन, भारतों तथा मापन विदियों, मूर्तिकला, कानून, मापमंत्र, विज्ञान, आजविषयों के अधार पर अस्वी अध्यायों में विवाज़त है, इसमें राजपूत, कालिन, समाज, धर्म, रीत, रिवाज, राजनीत, आज़ पर सुन्दर प्रकास डाला गया है, इबन बतूता की बात करते हैं, जो कि एक अर्बी लिखक है, इसके प्रकास डाला गया है, इसमें रिहला कहा जाता है, शवदहीं सदाप्दी में भारतिये महादीप के सामाजिक तथा स्वांस्कृतिक जीवन के विश्वय में बहुत ही परशूर तथा सबसे रोचक जानकारिया देता है, तिरा 133 सिष्वी में दिल्ली पहुँचने पर इस एक तिबती लेखक थें, इसने कांग यूर तथा तंग यूर नावगरंद की रचना की, इन से भारती इतियास के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है, मारको पोलो के बारे बात करते हैं, यह 13 सिष्वी सताब्दी कैंत में पांड देश की यात्रा पर आया था, इसका प्योगी है,